Hallo DLG Familie, na wie geht's? इस वीडियो में हमने डिस्कस करने हैं 30 ऐसे बेसिक टूटने वाले वर्ब्स जो कि आपको A1 और A2 level पर आने चाहिए। Los geht's! Verbs को याद करना इसलिए ज़रूरी है ताकि हम बातें कर सकें कि कौन सा काम कब हो रहा है, कैसे हो रहा है, कौन उसको कर रहा है, क्या हमें किसी काम को करने को कहा जा रहा है। ये सभी चीज़ें हम वर्ब्स के साथ ही बता सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड मुझे एक कहानी याद आ रही है जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। पिछली बार कोरोना टाइम्स जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था, मुझे एक जॉब मिल गई थी जो कि मैंने करनी शुरू कर दी थी। तो मुझे एक दिन मेरी जर्मन कोलीग ने कहा, Das Wasser bitte wegkippen। मैंने कहा, हम्म, was hast du gesagt? Ich habe nicht verstanden। तो फिर उसने मुझे वो करके दिखाया। तो इससे क्या पता चला कि वर्ब्स बहुत ज़रूरी हैं कि हमें समझ आए कि क्या बात हो रही है और किस वर्ब को किस काम को करने को कहा जा रहा है। वैसे तो ये वर्ब हायर लेवल का है, बे आइंस बे स्वाई लेवल का, लेकिन स्टोरी से रिलेटेड था तो मैंने कहा आपको बताती चलूँ। Das Wasser wegkippen या फिर wegschütten, दोनों का मतलब होता है गिराना ना, पानी गिराना। इसी तरह जिस भी वर्ब के साथ वेग लगेगा तो उसका मतलब अवे के मतलब में होता है, जैसे कि wegschmeißen, wegwerfen। और हायर लेवल पे आप काफ़ी सारे वर्ब सीखते हैं जिनके साथ वेग लग के वर्ब्स बनते हैं। तो जर्मन लैंग्वेज में होता क्या है कि वर्ब्स की बहुत सारी डिफरेंट टाइप्स होती हैं और इंग्लिश में ऐसा नहीं होता। ये देख लेते हैं कि कैसे, क्योंकि जर्मन में हमारे पास ऐसे वर्ब्स होते हैं जो कि टूटते हैं और ऐसे भी होते हैं जो कि नहीं टूटते। तो इंग्लिश लैंग्वेज में ऐसा कुछ भी नहीं होता कि टूटने वाले वर्ब्स क्या हैं और ना टूटने वाले क्या हैं। तो जैसे कि हमने एक और वीडियो में भी बात की थी कि प्रेजेंस में, जो कि जर्मन लैंग्वेज का प्रेजेंट टेंस है, उसमें आम तौर पे वर्ब की एंडिंग्स ये होती हैं जो कि हमने याद करके डिफरेंट वर्ब्स के साथ अप्लाई करके उनको सेंटेंसेस में यूज़ करना होता है। अब एक एग्जाम्पल देख लेते हैं टूटने वाले वर्ब की, और वो है अनकॉमन। हाली कॉमन का मतलब है आना, लेकिन अनकॉमन का मतलब है टू अराइव ना, आमद होना। तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे ये देख लेते हैं। तो जब भी हमें टूटने वाले वर्ब्स को इस्तेमाल करना हो सेंटेंसेस में, तो उसका पहला हिस्सा टूट जाएगा, उसको हम काट देंगे और उसके बाद जो मेन वर्ब होगा उसको हम कॉन्जुगेट करेंगे इस पैटर्न के मुताबिक। तो इसको देख लेते हैं कि इसको हम किस तरह से सेंटेंसेस में यूज़ करने के लिए तोड़ेंगे।
Ankommen, जैसे हमने बात की टू अराइव, तो हो जाएगा ich komme an, du kommst an और इस तरह से बाकी भी। लेकिन हमें यह भी याद रखना होगा कि हमने टाइम फैक्टर अगर लगाना है तो जब भी Trennbare Verben, टूटने वाले वर्ब्स को हमने यूज़ करना होता है तो उनको हमें पहले एलिमेंट को सेंटेंस के बिल्कुल एंड पर लेकर जाना होता है, जो कि हम थोड़ी ही देर में सेंटेंसेस में देखेंगे। इसी तरह एक A1 level का एक और बहुत ज़रूरी वर्ब है abfahren। Abfahren कहते हैं टू डिपार्ट को। खाली fahren हमें याद है टू ड्राइव, टू राइड के मतलब में आता है, तो इसको भी हम तोड़कर यूज़ करते हैं। इन वर्ब्स को यूज़ करने के लिए ज़रूरी है कि हमें जो उसके टूटने वाले एलिमेंट्स हैं वो याद रहें। अगर हम उनको सही तरह नहीं लगाएंगे तो सेंटेंसेस के मतलब बहुत चेंज हो सकते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूँ ich lade meine Freundin, तो खाली जो laden है उसका मतलब है लोड करना। तो क्या मतलब कि मैं अपनी सहेली को लोड कर रही हूँ, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। अगर आपने कहना है कि आप अपनी सहेली को इनवाइट कर रहे हैं तो आप कहेंगे ich lade meine Freundin ein। Ein को भूलना नहीं, वरना सेंटेंस का मतलब टोटली बदल जाएगा, बल्कि गलत हो जाएगा। तो कौन-कौन से ऐसे प्रीफिक्सेस हैं, वो हिस्से जो कि वर्बों के शुरू में लगकर Separable Verbs बना देते हैं, वो ये हैं। बेसिक कुछ आप जहन में रख सकते हैं कि जब भी ये वर्ब्स के साथ इस्तेमाल होंगे उन वर्ब्स के डिफरेंट मीनिंग्स होंगे और इनको आपको प्रेजेंट टेंस में तोड़ तोड़ कर एंड पर लेकर जाना पड़ेगा। सबसे पहला वर्ब A1 level के लिए है anrufen, call करना, बिल्कुल बेसिक वर्ब है। और ये रही उसकी कॉन्जुगेशंस जो कि मैं आपको बोलकर नहीं बताऊंगी क्योंकि अगर मैं इनको बोलना शुरू कर दूंगी तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी। एग्जाम्पल इसकी ये रही, Ich rufe dich morgen an, मैं तुम्हें कल कॉल करती हूँ। आप नोट करें कि कुछ वर्ब्स अपने बाद Accusative केसेस लेते हैं, कुछ Dative लेते हैं। तो anrufen एक ऐसा वर्ब है जो कि अपने बाद Accusative लेता है, इसलिए हमने यहाँ पर dich लगाया, dir नहीं यूज़ किया। Nummer zwei पर है जी abholen, pick up करना, किसी को पिक करना। तो er holt mich um acht Uhr ab, वो मुझे पिक कर रहा है आठ बजे। Einladen, जैसे हमने पहले बात की, तो इनवाइट करना। Ich lade meine Freundin zum Mittagessen ein, मैं अपनी सहेली को इनवाइट कर रही हूँ लंच पर।
Mitbringen साथ लाना। Mit जिसके साथ भी लगेगा वो विद के मतलब में आएगा। तो ich bringe einen Kuchen mit, मैं साथ ला रही हूँ एक केक। इसी तरह mit की एक और एग्जाम्पल है mitkommen, साथ आना। तो wir gehen ins Kino, kommst du mit? हम जा रहे हैं सिनेमा, तुम साथ आओगे के पूछा जा रहा है ना। तो आप नोट कीजिए कि mit के साथ और बहुत सारे वर्ब्स बनते हैं। क्या आपके जहन में कुछ आ रहे हैं? अगर हाँ तो हमारे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। Anbieten, ऑफर करना। तो wir bieten günstige Preise an, हम सस्ती कीमतें ऑफर करते हैं। Ankreuzen, क्रॉस के साथ मार्क करना। तो ये आप नोट करें कि आपके A1 एग्जाम में ये सेंटेंस आपको दिखेगा, Kreuzen Sie die richtige Antwort an, के जो करेक्ट आंसर है उसको क्रॉस के साथ मार्क करें। और आपको गोएथे सर्टिफिकेट के Antwortbogen भी याद होंगे। बॉक्सेस में हमेशा हमने क्रॉस के साथ सही आंसर को मार्क करना होता है, टिक, दायरे या फिलिंग नहीं करने होते। तो इसको हम जर्मन में कहते हैं ankreuzen और ये भी एक टूटने वाला वर्ब है। हाली kaufen का मतलब भी होता है ख़रीदना और einkaufen भी टू शॉप और बाय के मतलब में होता है। तो ich kaufe eine neue Hose ein। अगर यहाँ पर आप ein भूल भी जाएं तो भी कोई मसला नहीं है, लेकिन दूसरे वर्ब्स के साथ ऐसा मत कीजिएगा। तो मैं ख़रीद रही हूँ एक नई पैंट। Anfangen, शुरू करना। तो wann fängt die Geburtstagsparty an? Birthday party कब शुरू हो रही है? आपको याद होगा कि टू बिगिन का एक और वर्ब भी था जर्मन में beginnen, आप उसको या anfangen किसी को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि आप एग्जामिनर को कौन सा वाला वर्ब यूज़ करके ज़्यादा इम्प्रेस कर सकते हैं। Aufstehen, उठ जाना बिस्तर से। तो wann stehst du normalerweise auf? तुम नॉर्मली कब उठते हो ना, सुबह के टाइम सोकर। Aufstehen ना, हाली stehen था टू स्टैंड, लेकिन aufstehen देखें उसका मतलब कितना चेंज हो गया। Ausfüllen, ये आपको दिखेगा आपके Schreiben के A1 के Teil 1 में फिल आउट करना ना, जिसमें आपने एक फॉर्मूला ausfüllen करना होता है। तो füllen Sie bitte das Formular aus, फॉर्म को प्लीज़ फिल कीजिए।
Machen के साथ चार डिफरेंट प्रीफिक्सेस लग के डिफरेंट मीनिंग्स देते हैं। ये जितनी जल्दी आप याद करें उतनी ही आपकी ज़िंदगी में आसानी हो जाएगी। उसमें से सबसे पहला है anmachen, स्विच ऑन करना, टू लाइट, इलेक्ट्रिक चीज़ों को ऑन करना ना। तो ich mache die Lampe an, मैं लैंप ऑन करता हूँ। Anmachen का उलट हो जाएगा ausmachen, to turn off, to switch off के मतलब में। तो kannst du bitte das Radio ausmachen, क्या तुम प्लीज़ टर्न ऑफ कर सकते हो रेडियो को। तो आप नोट करें कि यहाँ पे मोडाल व्याप था, इसलिए फिर दोनों को इकट्ठा हम यूज़ करते हैं। ये एक रूल है जो कि हमें याद रखना होगा, इसमें हम इसको अलग नहीं करेंगे। तो जो मैं कह रही थी कि चार वर्ब्स आप machen वाले याद कर लें, इन दोनों के जो दो दूसरे भाई हैं वो हैं aufmachen और zumachen। उनमें क्या डिफरेंस है ये मैं काफ़ी सारी वीडियोस में डिस्कस कर चुकी हूँ। फिर है जी हमारे पास sich vorstellen। इसके भी दो मतलब होते हैं, लेकिन A1 level पे इसको आप टू इंट्रोड्यूस वन सेल्फ के मतलब में याद रख सकते हो, जिसका मतलब है ख़ुद का तारुफ करवाना। तो इसको हम इस तरह से कॉन्जुगेट करते हैं। हमें इसके लिए रिफ्लेक्सिव Verben भी चाहिए होते हैं, उसके बारे में अगर आपको नहीं पता तो मैं एक वीडियो लिंक कर दूंगी, उसको आप चेक कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा जी stellen Sie sich bitte vor, आप अपना तारुफ करवाएं प्लीज़। इसी तरह एक और रिफ्लेक्सिव वर्ब है, वो भी ज़रूरी है, sich anmelden, to register oneself, खुद को रजिस्टर करवाना। तो ये अगर लेटर आपको आए डॉइच कोर्स वाला तो आप उसको ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं, ich melde mich für den Deutschkurs an, मैं रजिस्टर कर रही हूँ खुद को जर्मन कोर्स के लिए। और इस सेंटेंस को आप मॉडल के साथ भी बना सकते हैं, तो हो जाएगा ich möchte mich für den Deutschkurs anmelden, मैं चाहती हूँ खुद को जर्मन कोर्स के लिए रजिस्टर करवाना। हमने A1 level के सेपरेबल वर्ब्स डिस्कस कर लिए हैं। आगे जाने से पहले एक इम्पॉर्टेंट बात, और वो ये कि क्या आपको ये वीडियो हेल्प कर रही है? अगर हाँ तो इसको लाइक और कमेंट करके मुझे बताइए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। और आप नोट करते ही होंगे कि इन वीडियोस को बनाने के लिए मुझे कितना टाइम और एफर्ट लगती है, तो प्लीज़ हमें हेल्प करें इस साल 20 के सब्सक्राइबर्स रीच करने में, और ये आपकी हेल्प के बिना नहीं हो पाएगा। Thank you. अब A2 level के कुछ वर्ब्स देख लेते हैं जो कि ज़रूरी हैं और हमें आने चाहिए। तो einsteigen, to get in ना, Zug, Flug oder Auto पर चढ़ने को हम einsteigen के साथ मेंशन करते हैं, जैसे कि ich steige in einen Zug ein, I am getting in a train.
और einsteigen का ऑपोजिट है aussteigen, जिसका मतलब है उतरना। तो steigen Sie bitte aus dem Bus aus. बस से उतर जाएं आप प्लीज़। Zuhören भी टूटता है, जिसका मतलब होता है ध्यान से सुनना। तो ich bin immer da, dir zu zuhören. एक Zusatz है, हमेशा की तरह मैं एक आध एग्जाम्पल ज़रूर देती हूँ Zusatz की, ताकि आप वो वीडियो भी देखें जिसमें हमने Zusätze को डिस्कस किया है। तो मैं हमेशा इधर हूँ तुम्हें गौर से सुनने के लिए। Teilnehmen, पार्टिसिपेट करना। तो एग्जाम्पल है ich nehme an einem Gesangswettbewerb teil, कि मैं एक सिंगिंग कंपटीशन में हिस्सा ले रही हूँ या ले रहा हूँ। Aufräumen, इसका मतलब है टू क्लीन अप, चीज़ों को अपनी अपनी जगह पर रखना, तरतीब से रखना। अगर बिखेड़ा है, बहुत सारी चीज़ें बिखरी हुई हैं, उनको अपने अपने ठिकाने पर रखना aufräumen कहलाता है। तो dieses Wochenende räume ich mein Zimmer auf. इस वीकेंड पर मैं क्लियर अप करूंगी अपना कमरा। Auspacken कहते हैं अनबॉक्सिंग करने को, पैकिंग हटाने को। तो wer hat den Kopierer ausgepackt, के फोटोकॉपियर को अनबॉक्स किसने किया है, उसकी पैकिंग किसने हटाई है। तो आप नोट करें, जैसे हमने पीछे देखा einsteigen और aussteigen एक दूसरे के उलट थे, इसी तरह auspacken अगर हम कहते हैं पैकिंग हटाने को, तो einpacken कहते हैं पैकिंग करने को, और ये दोनों भी Separable Verbs हैं। Einfallen कहते हैं to come in mind, to fall in mind के मतलब में ना। तो jetzt ist mir eine Idee eingefallen, कि अभी अभी मुझे एक आइडिया आया है। ये आप नोट करें कि परफेक्ट में यूज़ हुआ है। Vorbereiten, तैयार करना, अरेंज करना। Ich bereite den Tisch für das Mittagessen vor. मैं तैयार कर रही हूँ टेबल लंच के लिए। Vorbereiten हम खाना तैयार करने के मतलब में भी कह सकते हैं, लेकिन उसके अलावा हम खाना तैयार करने के लिए, kochen के लिए zubereiten का वर्ब भी यूज़ करते हैं। Vorschlagen, सजेस्ट करना। Ich schlage vor, dass wir uns im Restaurant treffen. मैं सजेस्ट करती हूँ कि हम रेस्टोरेंट में मिलें। Einrichten, फर्निश करना। Er richtet sein Haus sehr modern ein. वो अपने घर की जो फर्निशिंग है बहुत मॉडर्न कर रहा है। Herstellen कहते हैं मैन्युफैक्चर करने को, प्रोड्यूस करने को, बनाने को। तो diese Firma stellt Autoersatzteile her. ये कंपनी बनाती है गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स।
Wehtun, दर्द करना। Mein Kopf tut mir sehr weh, मेरा सर बहुत दर्द कर रहा है। खाली hören था सुनना, zuhören था ध्यान से सुनना, लेकिन aufhören बहुत अलग है। इसका मतलब है छोड़ देना। तो ich möchte mit dem Rauchen aufhören, मैं स्मोकिंग छोड़ना चाहता हूँ। Aufpassen, ध्यान रखना, ख्याल रखना। तो meine Mutter passt auf mein Kind auf, wenn ich arbeite। आप कहेंगे हैं ये दो दो auf यहाँ पर क्या कर रहे हैं? तो ये एक कॉम्बिनेशन है Verb mit Präposition का aufpassen के साथ। Auf लगता है, उसके बाद Accusative केस आता है। तो मेरी अम्मी ध्यान रखती हैं मेरे बच्चे का जब मैं काम करती हूँ। फिर है जी nachsprechen, to repeat, पीछे पीछे बोलना। तो hören Sie sich die Wörter an und sprechen Sie sie nach। सुने लफ्ज़ों को आप, उसके बाद बोलें, पीछे पीछे रिपीट करें के मतलब में ना। जो सारे वर्ब्स हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं उनका ओवरव्यू ये रहा। और जाते जाते कुछ एंड रिमार्क्स हो जाएं। इन 30 Separable Verbs को देखकर हमें आइडिया हुआ कि German Verbs किस तरह से डिफरेंट हैं इंग्लिश से, क्योंकि इंग्लिश में ऐसे कोई वर्ब्स नहीं जो कि टूट कर अलग होते हों। और अगर आप चेक करना चाहते हैं कि जो वर्ब कॉन्जुगेशंस आप याद कर रहे हैं वो ठीक हैं कि नहीं, तो उनको आप चेक कर सकते हैं एक वेबसाइट से जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो जर्मन ग्रामर का एक बड़ा हिस्सा है जी टूटने वाले वर्ब्स। तो हमने करना क्या है, हमने तब तक उनको याद करना है और उनकी प्रैक्टिस करनी है जब तक कि वो हमारे दिमाग में स्टिक ना कर जाएं। क्या आपके भी कोई फेवरेट Separable Verbs हैं? तो अगर हैं तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें कमेंट्स में। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। अगर इसने आपकी हेल्प की है तो अपने लैंग्वेज लर्निंग फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। दोनों चैनल्स के लिंक्स दिए गए हैं, सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Tschüss।